नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन, तो आ गया हूं एक और वीडियो लेकर। गाइस ये वीडियो काफ़ी सारे कमेंट के बाद आई है। सॉरी इस वीडियो को बनाने में काफ़ी लेट हो गया, क्योंकि सीपी प्लस का जो डीवीआर है उसकी एक ऐप है जो कि नाम है gCMOB, लेकिन कुछ दिनों से उसमें इशू आ रहा था, जिसके चलते मैंने लास्ट वीडियो बताई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अपनी gCMOB app को अपडेट कर लीजिए या उसको अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कर लीजिए। उससे 100 में से 50% का तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, लेकिन अभी भी काफ़ी यूज़र हैं जो कि मुझे कंटिन्यू कमेंट कर रहे थे कि उनके फ़ोन पे अभी तक कैमरे स्टार्ट नहीं हुए। गाइस आज की डेट में फ़ोन पे कैमरे ना चलना इतना बड़ा इशू बन चुका है, क्योंकि हम काफ़ी लोग डिपेंड हो चुके हैं और जो कि सीसीटीवी इंस्टॉल करता है उसके लिए तो और बड़ी मुश्किल है, क्योंकि उसके पास एक कस्टमर का नहीं कम से कम 50 कस्टमर का फ़ोन आ गया कि भैया मेरे कैमरे मेरे फ़ोन पे वर्किंग नहीं है, तो प्लीज़ इसको रिजोल्व करें। तो काफ़ी लोगों ने मेरी वीडियो देखी और काफ़ी लोगों ने ट्राई किया, उनमें से आधे लोगों की प्रॉब्लम सोल्व हुई, लेकिन आधे लोगों की प्रॉब्लम अभी भी जस की तस बनी हुई है। अभी भी उनके फ़ोन पे कैमरे ऑनलाइन नहीं होते। ज़्यादातर इशू ये आ रहा है कि उनके फ़ोन पे वाईफाई के थ्रू कैमरे प्ले हो रहे हैं, लेकिन जब वो आते हैं 4G पे तो कैमरे प्ले नहीं होते, कैमरे स्टार्ट नहीं होते फ़ोन पे। लाइव कैमरे चल रहे हैं, स्टेटस ऑनलाइन है, सारी सेटिंग ठीक है, फिर भी फ़ोन पे कैमरे प्ले नहीं हो रहे। तो इसका क्या इशू हो सकता है उसको लेकर चलूंगा आपको फ़ोन पे एक बार ही चेक करेंगे हम वाईफाई के थ्रू, then हम चेक करेंगे 4G के थ्रू और देखेंगे कि ऐसा इशू क्यों आ रहा है। और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इसका सोल्यूशन कि आपको क्या करना पड़ेगा कि आपके जो कैमरे हैं आपके फ़ोन पे अच्छे तरीके से वर्किंग करें, कोई भी इशू ना आए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे मेरा फ़ोन दिख रहा होगा जिसमें कि gCMOB app installed है और वो वर्किंग है इस टाइम। मेरे कैमरे चलते नहीं चलते एक बार हम चेक करेंगे वाईफाई से। सो, अभी आपको दिख रहा होगा मेरा जो वाईफाई है वो कनेक्टेड है gulshan walecha नाम से। सो, अब सिंपली हम प्ले करते हैं मेरे कैमरे कि कैमरे वर्किंग है कि नहीं है। तो थ्रू वाईफाई मेरे जो सीसीटीवी कैमरे हैं वो फुल्ली वर्किंग है। अब हम एक बार वाईफाई को बंद कर देंगे, अपना डाटा कनेक्शन ऑन करेंगे और फिर चेक करेंगे सेम कैमरे वर्किंग है कि नहीं है। तो एक बारी इसको वापस आ जाते हैं होम पे। तो ये आगे होम पे अब चलते हैं, वाईफाई को बंद करते हैं और अपने फ़ोन का डाटा नेटवर्क मैंने ऑन कर दिया है। मेरा 4G connect हो चुका है। मेरे फ़ोन पे नेट वर्किंग है कि नहीं एक बार ये भी चेक कर लेते हैं। सो, जैसे कि YouTube खोला मैंने, एक बार YouTube पे कोई भी वीडियो प्ले करके देख लेते हैं कि वीडियो प्ले हो रही कि नहीं हो रही। सो गाइस मेरा जो नेट है वो फुल्ली वर्किंग है, कोई भी इशू नहीं है नेट में। ये मेरा आप देख रहे हैं मेरी वीडियो प्ले हो गई है, तो इसमें इशू नहीं आ रहा। तो अब वापस चलते हैं ऐप के अंदर, gCMOB app खोलते हैं।
और यहाँ पे चलते हैं, कैमरे पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे खोलते हैं कैमरे। सो गाइस आप देखेंगे मेरे फ़ोन पे मेरे कैमरे वर्किंग नहीं हो रहे, मतलब थ्रू 4G working नहीं हो रहे और थ्रू वाईफाई वर्किंग हो रहे हैं। तो इसका क्या सॉल्यूशन है, क्या इसका एक तरह से प्रॉब्लम का हल है, वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी ऐप को अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। तो एक बार ऐप को अनइंस्टॉल करते हैं एंड अगेन उसको इंस्टॉल भी करते हैं। सो गाइस मैंने अपनी ऐप को डिलीट कर दिया है और एक बार दोबारा से इसको यहाँ से मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। सो, मेरे फ़ोन पे इंस्टॉल हो गई है। एक बारी इसको अपने फ़ोन पे वापस ले आता हूँ तो मेरे फ़ोन पे इंस्टॉल हो गई है। सो गाइस मेरे फ़ोन पे ऐप को मैंने वापस इंस्टॉल कर लिया है। एक बार चलते हैं कैमरा पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। गाइस यहाँ से आपको एक ऑप्शन आ रहा है, do you agree the declare. Guys यहाँ पे आपने इस पे क्लिक करना है और सब्सक्राइब करना है। ये ऑप्शन कई लोग छोड़ दे रहे हैं, मैं भी छोड़ देता था, कैंसिल कर दे रहे थे, लेकिन ये एक आ, यू, आ, लेकिन ये एक अपना मोबाइल फ़ोन में एंड्रॉयड की तरफ से नया अपडेट आया है कि इसकी वजह से समटाइम हमारा जो नेट है वो उस ऐप को मिल नहीं पाता। तो आपने इसे यहाँ से सब्सक्राइब करना है। अगर आपके फ़ोन पे कोई भी अलाउ का ऑप्शन आए, आपने सारे ऑप्शन को अलाउ करना है। तो जैसे कि मैं आ गया हूँ, remote device, local device, demo का ऑप्शन आ रहा है। सो ये सारी सेटिंग्स मेरी ऑन है। Due to due to due to the change of Google push service, please resubscribe alarm push. So guys अब आपने यहाँ पे अपनी डिवाइस को ऐड करना है। तो ऐड करने के लिए आपको सिंपली जाना है डिवाइस मैनेजर पे, यहाँ पे करना है प्लस पे क्लिक, ओके करना है, वायर्ड डिवाइस करना है, नेक्स्ट करना है, इंस्टा ऑन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको नाम लिखना है तो मैं नाम डाल देता हूँ। यहाँ पे आप स्कैन कर सकते हैं या टाइप कर सकते हैं सीरियल नंबर, तो मैं टाइप कर देता हूँ। यहाँ पे डालना है पासवर्ड, तो मैंने डीवीआर का पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दिया है, लाइव व्यू में मेन कर दिया है और स्टार्ट लाइव व्यू पे क्लिक कर दिया है। गाइस मेरा अभी वाईफाई बंद है, 4G on है और आप देखेंगे मेरे फोन पे कैमरे प्ले हो जाएंगे। सो सिंपल सी बात है कि हमने क्या किया, हमने ऐप को रीइंस्टॉल किया। रीइंस्टॉल करने के बाद हमने सिंपली इसमें कुछ नहीं किया, हमने रीइंस्टॉल करने के बाद में जो सब्सक्राइब का ऑप्शन है तो सब्सक्राइब किया। अगर कोई भी इसके अलावा आपके पास अलाउ का ऑप्शन आए तो उसको प्लीज़ अलाउ कीजिए, किसको भी आप डिसएग्री मत कीजिए, इससे भी इशू आ रहा है। सो ये कुछ एक अपडेट थे जिससे कि मोबाइल फ़ोन पे कैमरे चलने बंद हो गए थे। तो ऐसा नहीं कि जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो उन सबके बंद हैं, उनमें से भी कुछ लोगों के कैमरे प्ले हो रहे हैं, कुछ लोगों के प्ले नहीं हो रहे। मतलब कुछ लोगों ने ऐप को अपडेट किया तो उससे भी प्ले हो गए। लेकिन अगर अभी भी आपके फ़ोन पे कैमरे प्ले नहीं हो रहे तो प्लीज़ आप इसको अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिए।
अलाउ कीजिए जो ऑप्शंस आते हैं, साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए उसे कि डू you agree पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फिर कैमरा ऐड कीजिए। आपकी प्रॉब्लम्स मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जानी चाहिए। सो गाइस, gCMOB app के थ्रू कैसे आप कैमरे वॉच करते हैं, इस पे आप रिकॉर्डिंग चेक कैसे करते हैं, इससे आप डीवीआर का पासवर्ड चेंज कैसे करते हैं, इससे आप बैकअप कैसे लेते हैं, बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। सीपी प्लस, हिकविजन, दहुआ, इन सब डीवीआर की वीडियो मेरे चैनल पे रेगुलर बनती रहती हैं। अगर आपको पहले ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, पसंद आए डिसलाइक करें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए कि gulshan walecha ने वीडियो अपलोड की है। कोई भी मन में डाउट रह गया हो कमेंट बॉक्स में राइट कीजिए, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। थैंक यू सो मच, आपने इस वीडियो को इतने एंड तक देखा। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.